हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं study Iq Education के founder gaurav garg ji की हाल ही में लॉन्च हुई book सफलता की राह में से पांच success मंत्रा के बारे में बताऊंगी, जो सभी तरह के स्टूडेंट्स के साथ-साथ professionals के लिए भी काफी यूजफुल है, जिसे लाइफ में इंप्लीमेंट कर देने से वर्किंग efficiency तो बढ़ेगी ही और साथ ही साथ इसमें दिए गए रूल्स को फॉलो करने वाले की लाइफ में अपने गोल के लिए क्लैरिटी रहेगी और वो सभी तरह की डिस्ट्रैक्शन से भी कोसों दूर रहेगा। लेकिन सबसे पहले हम बात करते हैं कि market में इतनी सारी self-development और मोटिवेशनल किताबें होने के बाद भी अलग से इस किताब की जरूरत क्यों है। देखिए, आज तक मैंने self-development से रिलेटेड बहुत सारी किताबें पढ़ी हुई हैं और ज़्यादातर किताबों में घुमा फिराकर वही अपना टाइम मैनेज करो, इंपॉर्टेंट काम पहले करो, फैमिली को टाइम दो, म्यूजिक सुनो, अच्छा खाना खाओ, पर्याप्त नींद लो जैसे छः सात टॉपिक को ही कवर किया जाता है। लेकिन अगर इस किताब की बात की जाए तो ये किताब बहुत ही छनी हुई किताबों में से एक है, जिसमें स्टूडेंट लाइफ के लगभग 22 एस्पेक्ट के बारे में सोल्यूशन के साथ डिटेल में बात की गई है। और यही इसकी सबसे बड़ी खासियत है कि राइटर ने अपने लाइफ के एक्सपीरियंसेस से सिर्फ ये नहीं बताया कि सक्सेस होने के लिए क्या-क्या करना चाहिए, बल्कि ये भी बताया है कि कैसे कैसे करना है। और दूसरी बात, ये किताब सिर्फ एक अच्छा स्टूडेंट बनने के लिए नहीं लिखी गई है, बल्कि एक अच्छा इंसान बनने के लिए लिखी गई है, जो स्टूडेंट को सिर्फ मानसिक विकास के लिए ही नहीं बल्कि उसकी शारीरिक, बौद्धिक और आध्यात्मिक विकास के लिए एक से बढ़कर एक प्रिंसिपल के बारे में बताती है। तो चलिए बात करते हैं इस किताब में दिए गए प्रिंसिपल्स की। सफलता की राह का सबसे पहला प्रिंसिपल है एक लट्टू की तरह बनिए। आपने बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट्स को देखा ही होगा जो स्वभाव से बहुत ही ज्यादा बातूनी होते हैं और अपना कीमती टाइम और एनर्जी गलत जगह पर खर्च करते हैं, जैसे कि घंटों घंटों तक दोस्तों के बीच बेवजह समय बिताना, घर पर आने के बाद भी फोन पर दोस्तों के साथ ही चैटिंग करते रहना, अपने प्लान के बारे में रिश्तेदारों तक को बता देना और बहुत सारा टाइम और एनर्जी गलत जगह पर वेस्ट हो जाने के बाद आखिर में पछताना। राइटर ऐसे लोगों को लट्टू की तरह बनने की सलाह देते हैं, जैसे कि एक लट्टू जब अपनी फुल स्पीड पर होता है तो वो बाहर से एकदम रुका हुआ दिखता है, लेकिन असल में उस दौरान वो अपनी फुल स्पीड में होता है। इसी तरह हर स्टूडेंट्स को ही नहीं बल्कि हर एक इंसान को ऐसा होना चाहिए। जब लोग उसे बाहर से देखें तो आप उन्हें बिल्कुल ठहरे हुए से दिखाई दें, लेकिन अंदर ही अंदर आप अपने जीवन में अधिकतम रफ्तार पर होने चाहिए। दिखावा सिर्फ हमारी एनर्जी और मानसिक शांति को डिस्ट्रॉय करता है। दूसरा प्रिंसिपल है आलोचकों को अंत में कोई भी नहीं पूछता। जब आप अपने जीवन में लट्टू की तरह बनने का प्रयास करेंगे तो आप पाएंगे कि आपके आसपास आपके बहुत सारे आलोचकों यानी आपकी बुराई करने वाले पैदा हो गए हैं और ये सभी लोग किसी ना किसी रूप में आपके काम में रोड़े अटकाना शुरू कर देंगे और डीमोटिवेट करने की कोशिश करेंगे। लेकिन ऐसे में आपको डीमोटिवेट होने की जगह उस दिन को याद करना है जो आपके पढ़ाई का पहला दिन था।
आपके अंदर वो उत्साह, वो जोश था, उसे याद करना है। तब आपका निश्चय बिल्कुल अटल था और आपका उत्साह देखते ही बनता था। तो फिर सिर्फ मुट्ठी भर आलोचकों की वजह से आज क्यों अपने आप को रोकना? जब एक बार आप सक्सेस हो जाएंगे तो ऐसे आलोचकों को कोई पूछेगा भी नहीं। हो सकता है सचिन तेंदुलकर या विराट कोहली का कोई ऐसा दोस्त रहा हो जो उनसे बहुत चिढ़ता हो, लेकिन आज तक भी उन्हें कोई जानता है क्या? सक्सेस का अपना एक अलग ही रुतबा होता है, एक अलग प्रकाश होता है। और अगर आपको ऐसे लोगों को टैकल करना है तो आप एक बार सफल हो जाइए, फिर ऐसे लोग अपने आप आपकी लाइफ से चले जाएंगे। तीसरा प्रिंसिपल है स्वस्थ शरीर के बाद जीवन का सबसे बड़ा सुख अपने पैरों पर खड़ा होना। आपके लाइफ में सबसे पहली प्रायोरिटी आपका करियर होना चाहिए, जिसे पाने के लिए राइटर एक बलिदान देने का सुझाव देते हैं, और वो बलिदान है अपने करियर के बनने तक किसी भी तरह की लव लाइफ या रिलेशनशिप में नहीं पड़ना, क्योंकि रिलेशनशिप में होने पर यह ज़रूरी नहीं कि सब कुछ हमेशा सही रहे। हो सकता है आगे चलकर ब्रेकअप या पार्टनर की शादी जैसी चीज़ें आपको मानसिक तौर पर कमज़ोर बना दे और आप अपने लक्ष्य से भटक जाएं। कल्पना कीजिए कि आपका विवाह आपके मनचाहे व्यक्ति से हो जाता है और आपके पास आमदनी का कोई भी सोर्स नहीं है। कैसा लगेगा आपको? बेशक आपको अच्छे से अच्छा पार्टनर मिले, लेकिन आप अंदर ही अंदर हमेशा घुटते रहेंगे, एक कैद पक्षी की तरह। जीवन की असलियत जब आपके सामने आएगी तो आपकी सारी खुशियां पल भर में चली जाएगी। चौथा प्रिंसिपल है तनाव से लड़ना। एक बार एक राजा था जिसने एक दिन अपने मंत्रियों को बुलाकर पूछा कि उसके पास कितनी संपत्ति है। मंत्रियों ने सारा हिसाब किताब लगाकर राजा को ये बताया कि महाराज, आपके पास इतनी संपत्ति है कि आपके आने वाली पंद्रह पीढ़ियां बैठे-बैठे खा सकती है। राजा ने जब ये बात सुनी तो खुश होने की बजाय इस बात पर तनाव करने लगा कि उसकी सोलहवीं पीढ़ी का क्या होगा। राइटर ये बात बताते हैं कि जिंदगी में तनाव लेने की आदत एक मीठे जहर की तरह है, जो धीरे-धीरे हमें असफलता के गहरे कुएं की तरफ धकेलता चला जाता है, जिससे निपटने के लिए इस बुक में कुछ आदतों को रिप्लेस करने के बारे में डिटेल में बताया गया है। Last but not least principle है कि खुद के ऊपर निवेश करें, जो कि सिर्फ एक स्टूडेंट के लिए ही नहीं बल्कि एक एंटरप्रेन्योर के लिए भी है, और वो ये है कि सही समय का इंतजार किए बिना अपने ऊपर निवेश करें, क्योंकि ऐसा करना आपको अपने कॉम्पिटिटर से अलग बना सकता है। और इसे समझाने के लिए वो एक एग्जाम्पल देते हैं। जब उन्होंने अपना यूट्यूब चैनल study IQ शुरू किया था, तब उन्हें लेक्चर रिकॉर्ड करने के लिए कई तरह के इक्विपमेंट्स की ज़रूरत थी, लेकिन तब उनके पास पैसे नहीं थे और ना ही नौकरी।
ऐसे में उन्होंने अपने दोस्त से पैसे का इंतजाम करके सभी ज़रूरी इक्विपमेंट्स खरीदे, जिसका फ़ायदा उन्हें तुरंत मिला, क्योंकि तब के टाइम पर लगभग सभी यूट्यूब चैनल मोबाइल से ही अपना रिकॉर्ड किया करते थे, जबकि दूसरी तरफ ये एक बढ़िया माइक से लेक्चर रिकॉर्ड किया करते थे, जिसकी वजह से इनके वीडियो में वॉइस क्वालिटी बेहतरीन आती थी, जो इनका प्लस पॉइंट बनी और इसी वजह से इनके पास शुरुआती तौर में ही बहुत सारे सब्सक्राइबर आ गए थे। और अगर ये भी ऐसा सोचते कि नहीं मेरे पास अभी थोड़े पैसे हैं, पैसे थोड़े और आ जाने तो धीरे धीरे इन्वेस्ट करूंगा, या ये भी मोबाइल से ही लेक्चर रिकॉर्ड करते तो ये अपने कॉम्पिटिटर को कभी नहीं पिछाड़ पाते। और दूसरी बात, जब आप अपने ऊपर इन्वेस्ट करते हैं तो अपनी जेब में से पैसे लगे होने के कारण आपका दिमाग जल्दी आलसी नहीं बनता और ज़्यादा से ज़्यादा प्रयास भी करता है। इस किताब में इसके अलावा और भी बहुत सारे पॉइंट्स के बारे में बताया गया है, जिस पर आसानी से कोई भी टीचर या पेरेंट बात नहीं करता या फिर उन्हें पता ही नहीं होता, और इसी तरह की कम्युनिकेशन गैप के चलते इसका इफेक्ट आगे चलकर स्टूडेंट्स के लाइफ पर पड़ता है। अगर आप एक स्टूडेंट हैं तो आपको सेल्फ हेल्प के लिए, और अगर आप एक पेरेंट हैं तो अपने बच्चे के बेटर लाइफ कोचिंग के लिए इस किताब को एक बार ज़रूर पढ़ें। और किसी भी बड़े इंसान का समय बड़ा ही कीमती होता है, और अगर गौरव गर्ग जैसे टीचर ने अपने पूरे ज़िंदगी का अनुभव जिस तरह से इस किताब में बताया है और जिस कीमत पर बताया है वो वाकई काबिले तारीफ है। तो कैसी लगी आपको इस किताब की छोटी सी Summary, हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए और वीडियो पसंद आने पर इसे शेयर करें और ऐसे ही वीडियो देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।